नमस्कार, मैं हूं sandeep chaudhary. आज Seedha Sawaal एक बार फिर ब्रिटेन की राजधानी, इंग्लैंड की राजधानी लंदन से कर रहा हूं। सात समंदर पार बैठा हूं, लेकिन बात करने वाला हूं 121 लोगों की मौत की। 77 घंटे हो गए हाथरस हत्याकांड को हुए। जी हां, मैं हत्याकांड शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं। यह कोई दुर्घटना, कोई हादसा नहीं था। पूरी जिम्मेदारी से मैं ये बात अंडरलाइन करना चाहूंगा और इसकी वजह और वजूहात भी आपके सामने मैं गिनाने वाला हूं। 77 घंटे हो गए। दो जुलाई को लगभग दो बजे भगदड़ मची थी श्रद्धालुओं की। 121 जानें खत्म हो गई, लील ली गई, चीख पुकार चीत्कार मची थी वहां पर। व्यवस्था की कलई खुल गई थी, पोल खुल गई थी। अस्पताल ले जाने के लिए कोई बंदोबस्त नहीं। 70-75 लोगों ने तो इसलिए जान गवा दी, सांसें टूट गई, क्योंकि वहां पर कोई बंदोबस्त, कोई इंतजामात ही नहीं थे। ऑक्सीजन मिल जाती, कोई फर्स्ट एड मिल जाता तो वो अब भी हमारे बीच होते, अपने परिवार वालों के साथ होते, लेकिन कुछ था ही नहीं। इसीलिए मैं इसे हत्याकांड कह रहा हूं। और सात समंदर पार बैठे मुझे एक ज्ञान की प्राप्ति भी हुई है, गौर से सुनिएगा। अब मुझे, अब मैं 50 की उम्र भी पार कर रहा हूं, एक ज्ञान मिला है, मेरे चक्षु खुले कि ये बीए एमए दोनों किए हैं मैंने, या बीएससी एमएससी या एमबीए या एमबीबीएस या इंजीनियरिंग की डिग्री, ये सब बेमानी है। पढ़ लिखकर कोई नवाब नहीं बनने वाले हो, गुलाम बन जाओगे, मजदूरी करोगे और कहीं गलती होगी तो टांग भी दिए जाओगे, जिम्मेदारी उसी वक्त तय हो जाएगी, लानत मलानत होगी, समाज में थूथू भी होगी। लेकिन अगर आप बाबा बन जाओगे, कहां से दीक्षा हासिल की, कहां पर तपस्या की, कहां से ज्ञान अर्जित किया, दसवीं पास ही क्यों ना हो आप, लाखों की तादाद में किसी चमत्कार का आप दावा कर दीजिए, लाखों की तादाद में भक्त श्रद्धालु आपके तथाकथित प्रवचन, आपके तथाकथित ज्ञान के सागर में डुबकी लगाने के लिए आ जाएंगे। मैं यहां पर एक बात साफ कर दूं, देश में संत महात्मा हैं, वो सिद्धि प्राप्त लोग हैं, वो महापुरुष हैं, उनकी तरफ उंगली नहीं उठा रहा हूं, लेकिन जो आस्था को, जो भक्ति को धंधा बनाए बैठे हैं और जिन्हें व्यवस्था का संरक्षण है, मैं उन पर सवाल उठा रहा हूं। मैं आम आदमी पर भी सवाल उठा रहा हूं। सब्जी तरकारी खरीदने जाएंगे, मोल भाव करते हैं, किस स्कूल में बच्चे को डालना है सोच समझकर दस आदमियों से पूछताछ करके वो काम करते हैं, कौन सा कोर्स दिलाना है बच्चों का, बेटी का, बेटे का ब्याह कहां करना है, सब सोच समझकर, पूछताछ कर, तफ्तीश कर। लेकिन किस बाबा से ज्ञान प्राप्ति करनी है, जिंदगी जीने का तरीका, सही राह पर चलने के दिशा निर्देश लेने हैं, हम कहीं भी डुबकी लगाने को तैयार हो जाते हैं। कोई बाबा बताता है कि जी बटुए का रंग बदल दो तो कृपा आ जाएगी। कोई प्रेमी बताता है अपने भक्तों को और बलात्कार और हत्या में शामिल होता है। कोई मंच पर नाचता गाता फिरता है और रंगरेलियां मनाता है, यौन शोषण करता है छोटी छोटी बच्चियों का। पर हमारी आपकी आंखें नहीं खुलती तो आप और हम भी, मैं भी इसमें जिम्मेदार हैं। लेकिन बड़ा सवाल व्यवस्था का है, जिसे शायद पिछले तीन दिनों से नजरअंदाज किया जा रहा है। सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को रिपोर्ट सौंप दी गई है। डीजीपी और चीफ सेक्रेटरी, मुख्य सचिव ने पंद्रह पन्नों की यह विस्तृत रिपोर्ट सौंपी है, विस्तृत। इसमें डीएम और एसएसपी समेत सौ लोगों के बयान दर्ज हैं। स्थानीय नेताओं की भूमिका पर सवाल है और राजनीतिक साजिश का खुलासा भी किया जा रहा है कि राजनीतिक साजिश भी की, की गई है।
पर ये नारायण साकार हरि सूरजपाल नाम का ये शख्स जो दिल, जो उत्तर प्रदेश पुलिस में एक सिपाही था, नारायण साकार हरि, इसका कोई नाम ही नहीं, नामो निशान नहीं, एफआईआर में नाम नहीं। डीआईजी अलीगढ़ रेंज, वो के आईजी बल्कि मैं कहूं, वो कह रहे हैं दो महिला समेत छह लोग गिरफ्तार कर लिए गए हैं। मुख्य आरोपी मधुकर, एक सेवादार, एक लाख रुपए का इनाम घोषित कर दिया गया है। और जो ये फरार बाबा की जरूरत पड़ी, जरूरत पड़ी तो पूछताछ की जाएगी। जरूरत पड़ी, किसने वो सत्संग बुलाया था, किसके नाम पर वहां हजारों लाखों की भीड़ जमा हुई थी, किसकी धूल अपने माथे पर लगाने के लिए उस होड़ में लोग लगे और भगदड़ मची। बाबा कहता है मैं तो निकल लिया था वहां से, कुछ असामाजिक तत्व थे। बड़ा कन्वीनियंट है। यही कोविड काल में 2021 में फर्रुखाबाद में इसी तथाकथित बाबा ने, इस सूरजपाल ने 55 लोगों की अनुमति मांगी थी प्रशासन से। एक लाख लोग इकट्ठा हो गए थे। प्रशासन के आंखों कानों में जूं तक नहीं रहेंगी थी। कोरोना काल, लाख लोग, और होने दिया गया। तो ये पूरे प्रशासन की व्यवस्था की जो मिली भगत है, जब तक यहां जिम्मेदारी तय नहीं की जाएगी तब तक सवाल अधूरे रह जाएंगे। विमर्श, चर्चा, विश्लेषण वो अधूरा होगा। दो जुलाई को दो बजे यह हादसा होता है, यह हत्याकांड होता है। और उत्तर प्रदेश के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं, उप मुख्यमंत्री भी हैं ब्रजेश पाठक, तीन जुलाई को सुबह दस ग्यारह बजे वो एक रिपोर्ट सौंप रहे होते हैं। किसे? बीएल संतोष। कौन है बीएल संतोष? होंगे बीजेपी में कोई बड़े नेता, क्या वो मंत्री हैं, क्या वो सरकार है, उनको किस बात की रिपोर्ट दी जा रही है? तीस घंटे बाद सूबे के स्वास्थ्य मंत्री घटनास्थल पर पहुंचते हैं। क्यों भाई? पहले दिल्ली जाना जरूरी है।
और यह तब है दर्शकों, यह बात किसी ने आपको नहीं बताई होगी। तीन दिन से तमाम न्यूज चैनल्स इस खबर को कवर तो कर रहे हैं, पर कवर करने की, कवर अप भी बहुत कुछ होने की, करने की कोशिश हो रही है। पूरी जिम्मेदारी से यह बात भी मैं कह रहा हूं। हर साल केंद्र सरकार राज्य सरकारों को एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, एक दिशा निर्देश जारी करते हैं कि जहां पर भी भीड़ हो, जहां सत्संग हो, कोई धार्मिक कर्मकांड किया जा रहा हो, तो वहां पर क्या कुछ करना है यह बताया जाता है हर साल। और क्या है उसमें, अहम बिंदु क्या है, वो जरा आपके सामने मैं पेश कर दूं। ईओसी, इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर, आपातकाल कुछ हो जाए जैसा वहां हुआ, एक आला अधिकारी के संरक्षण में होना चाहिए, एक आला अधिकारी के हाथ में होना चाहिए। क्राउड मैनेजमेंट, भीड़ को नियंत्रित कैसे किया जाएगा, इसका पूरा एक नक्शा बनाना जरूरी है। Police, ambulance, fire service, medical emergency room होना जरूरी है। कुछ नहीं था वहां हाथरस में। हर ग्रिड पॉइंट पर, हर नाके पर, आसान भाषा में कहूं, सीसीटीवी कैमरे लगे होने चाहिए थे, नहीं लगे हुए थे। कोई वीआईपी होता वहां आ रहा होता तो ये सारे बंदोबस्त हो जाते। स्पीकर के जरिए हर पॉइंट पर पब्लिक को एड्रेस करने का सिस्टम, घोषणा करने का, लोगों को जानकारी देने का रास्ता क्या लेना है, कुछ हो जाए दिक्कत, ये व्यवस्था होनी चाहिए। मेडिकल इमरजेंसी सेंटर, ऑक्सीजन मिल जाए, उपचार मिल जाए। सेफ्टी ऑफिसर, एक सुरक्षा अधिकारी मौके पर होना चाहिए। कम्युनिकेशन, ट्रैफिक और मेडिकल प्लान की मॉनिटरिंग करने के लिए व्यवस्था होनी थी। इमरजेंसी ट्रांसपोर्ट प्लान, अगर कुछ आपातकाल हो गया, पचास सौ लोग जख्मी हो गए, घायल हो गए, उनको वहां से निकाला कैसे जाएगा, वो गाड़ियां कहां होंगी, कौन सा अस्पताल सबसे नजदीक होगा। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। पर आम आदमी की कीमत, उसकी जान की कीमत कुछ ज्यादा ही सस्ती आंकी जा रही है हमारे देश में। और यह बात सिर्फ उत्तर प्रदेश तक सीमित नहीं है, यह हर राज्य में हम होता देखते हैं। और स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होने चाहिए, कोई उन पर ध्यान नहीं देता है। भीड़ की लगातार असेसमेंट भी की जाती है। भाई भीड़ जरूरत से ज्यादा तो नहीं हो गई, हम सिर्फ तीस हजार लोगों का या चालीस हजार लोगों का बंदोबस्त कर सकते हैं, उनकी देखरेख कर सकते हैं। उसके बाद रोक दिया जाए कि नहीं जी आज नहीं, कल आइए या परसों आइए, अगले सत्संग में आइए।
कोई मॉनिटरिंग नहीं भीड़ की, इंटेलिजेंस का कोई सेटअप, लोकल इंटेलिजेंस यूनिट्स होती हैं, कोई सेटअप नहीं। महिलाओं बच्चों के लिए खास इंतजाम करने थे। सबसे ज्यादा महिलाओं की मौत हुई है, सबसे ज्यादा भक्त भी महिलाएं होती हैं। और बिना किसी अड़चन के कोई वैकल्पिक रूट भी अगर वहां पर कुछ भीड़ के चलते अनियंत्रित होने का पूरा सबब सामने आए तो कोई वैकल्पिक रास्ता भी हो कि वहां से कुछ लोगों को निकाल दिया जाए। कुछ नहीं, सन्नाटा। और इसी के चलते कुछ सवाल भी उठते हैं। दो बजे दो जुलाई को यह हादसा हुआ था। दो घंटे तक वहां कोई आला अधिकारी ही नहीं आया। क्यों? क्या कर रहे थे? जिला अधिकारी क्या कर रहे थे? कप्तान क्या कर रहे थे? वहां का सीएमओ क्या कर रहा था? एसडीएम क्या कर रहे थे? सिकंदरा राव के अस्पताल में डॉक्टर क्यों नहीं पहुंचे? जब पूरे देश को पता लग गया था, मुझे यहां सात समंदर पार बैठे पता लग गया कि भाई भीषण हादसा हो गया है। 121 लोगों, शुरू में आंकड़ा आया भाई 50 लोग, 70 लोग, 80 लोग, तो डॉक्टर तो पहुंचने चाहिए ना सिकंदरा राव के अस्पताल में। कई लोगों की सांसें चल रही थी, जो मैंने बताया 70 से 75 ऐसा बता रहे हैं हमें चश्मदीद, वो जानें बचाई जा सकती थी। स्वास्थ्य मंत्री 30 घंटे बाद पहुंचते हैं, पहले वो दिल्ली जाकर बीएल संतोष को रिपोर्ट देते हैं। हादसे के रोज स्वास्थ्य मंत्री ने सीएमओ, डॉक्टर, ऑक्सीजन स्टाफ की कमी पर कोई भी टिप्पणी क्यों नहीं की? किसकी जिम्मेदारी है? Where does the buck stop? मुख्यमंत्री योगी अपने बयान में नारायण साकार हरि के नाम से क्यों बच रहे हैं? क्या प्रेम है नेताओं को? और सिर्फ बीजेपी की सरकार की बात नहीं है, हर सरकारें नतमस्तक दंडवत होते हुए दिखाई देती हैं इन तथाकथित बाबाओं के सामने। मैं जो असल बाबा हैं मैं उनका जिक्र नहीं कर रहा हूं, यह बात फिर से मैं दोहराना चाहूंगा। केंद्र और राज्य सरकारें कहां हैं? इस बाबा को क्यों नहीं पकड़ा जा रहा? सुरखाब के पर लगे हुए हैं, पूछताछ नहीं होगी। स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर में तो कहा गया है कि दरअसल प्रशासन की जिम्मेदारी है अनुमति देना, तो प्रशासन ही उस सत्संग का आयोजक हो जाता है। तो ये सूरजपाल पर नजरें क्यों इनायत की जा रही हैं? तीन सदस्यीय न्यायिक आयोग तो बन गया, जिला अधिकारी की जिम्मेदारी कौन तय करेगा? कप्तान की जिम्मेदारी तय कौन करेगा? अलीगढ़ के आईजी की जिम्मेदारी कौन तय करेगा? सीएमओ की जिम्मेदारी कौन तय करेगा?
या मर गए, मर गए। 140 करोड़ का देश है, 121 आदमी मर गए, हो जाता है। बड़े बड़े देशों में ऐसे छोटे मोटे हादसे, छोटे मोटे हत्याकांड होते ही रहते हैं। फेहरिस्त बहुत लंबी है, मैं लगातार इतने सवाल उठा सकता हूं जिनका कोई अंत नहीं है, पर जवाब कौन देगा? सवाल यहां अटका हुआ है। ऐसे में आज का सीधा सवाल, किसमें इतना दम है? 121 लोगों का हत्यारा सिस्टम है, यह हमारी व्यवस्था है, हम हैं, और वोट की दरकार, इसीलिए बाबा की मुट्ठी में हर सरकार, हर राज्य में ऐसा हो रहा है। चर्चा में मेरे साथ बीजेपी का पक्ष रखने के लिए अश्वनी शाही, एनडीए के अहम घटक हैं, खास उत्तर प्रदेश में एसबीएसबी, एसबीएसपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता अरुण राजभर, कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता अभय दुबे मेरे साथ हैं, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता राजकुमार भाटी, जाने माने राजनीतिक विश्लेषक अभय दुबे, दो अभय दुबे हो गए हैं आज कार्यक्रम में, and one of the finest police officers we've had in the country Vikram Singh, Uttar Pradesh के डीजीपी रह चुके हैं, वो भी इस चर्चा में जुड़ चुके हैं। और विक्रम सिंह, शुरुआत आपसे ही करूंगा, ये किसमें कितना दम है? मेरा पहला सवाल ये है, 121 लोगों के हत्यारे हम हैं, ये हत्याकांड है, ये कहकर मैं कोई गैर जिम्मेदाराना बयान तो नहीं दे रहा हूं, और अगर दे रहा हूं तो मेरा बयान दुरुस्त कीजिए। विक्रम सिंह।
संदीप जी, आपने बयान बिल्कुल दुरुस्त दिया है और बिल्कुल तार्किक है, औचित्यपूर्ण है। यही बयान मेरा भी है, यही बयान मेरा भी है। और मैं जानना चाहूंगा जिसके आयोजन में यह हत्याकांड हुआ है वो आयोजन आपने कराया था, अभय दुबे जी ने कराया था, मैंने कराया था, और जिसने कराया था अपनी जिम्मेदारी को ओढ़े, नहीं ओढ़ता तो पुलिस की जिम्मेदारी है, कोई चौकी इंचार्ज भी होता अब तक इनको लट बजा के कर देता अंदर, और अब तक नहीं अंदर किए गए। तो ये संदीप जी पूरा राष्ट्र पूछ रहा है, आखिर इनमें कौन से सुरखाब के पर लगे हैं कि 125 मौतों के बाद भी इनसे कोई पूछताछ तक नहीं की जा रही है। ये दोहरे मापदंड, दो रूल बुक नहीं होती हैं, और जब दो रूल बुक नहीं होती हैं, आपने देखे शुरुआत से ही संदीप जी एक बहुत मोस्ट फेवर्ड एप्लीकेंट का स्टेटस दिया। आप एप्लीकेशन दे कि जनसभा करनी करने पे एलआईयू की रिपोर्ट, चौकी की रिपोर्ट, थाने की रिपोर्ट ले आइए, त्योहार रजिस्टर उसको खंगाला जाएगा, और कभी भी आपके खिलाफ 323 यानी अब अगर कहा जाए मारपीट का भी मुकदमा अगर होगा तो आपको अनुमति नहीं मिलेगी। इनके खिलाफ पांच-पांच मुकदमे हैं, यौन शोषण से लेकर के तमाम और इसी तरीके के जनसभा आयोजन करना नाजायज, इनको परमिशन मिलती है और परमिशन ऐसे अंडरस्कोर करके मिलती है कि वांछित पुलिस बल की नियुक्ति न हो और इनके पैसे बचा दिए जाए।
और वाह, उन्होंने कह दिया कि अंदर की ज़िम्मेदारी हम लेंगे, बाहर की ज़िम्मेदारी आप लीजिएगा। तो क्या इसका निर्णय ये बाउंसर्स करेंगे, जिनको ये सेवादार और सुरक्षा कर्मी कहते हैं, प्राइवेट आर्मी तो ये थे बाउंसर्स और ये थे मवाली अव्वल दर्जे के। उनको आपने ज़िम्मेदारी दी, पुलिस बाहर थी और आपने जो कहा ना इंटरनल सिक्योरिटी स्कीम और कंटिजेंसी प्लान, वो तो हमें लगता है कि वर्षों से किसी ने पढ़ा भी नहीं होगा। वरना अगर एक बार देख लिया होता तो वॉच टावर से लेके कंट्रोल रूम से समन्वय, advance liaison meeting, rehearsal, contingency plan, green corridor, इसकी व्यवस्था हो जाती। और ये तो अब ऐसा हो गया है कि जिसने भी एक थाना अध्यक्ष छोड़ दीजिए, एक चौकी इंचार्ज भी कर सकता है, इसकी ये मामूली मौलिक बातें, लेकिन ये मौलिक चीजें भी नहीं की गई और दुख इस बात का है। एफआईआर पे आ जाइए, एफआईआर ये होती
नहीं, यहाँ पर कमाल की बात देखिए विक्रम सिंह जी, आम आदमी के लिए तो व्यवस्था ने, प्रशासन ने कोई इंतजाम नहीं किए। ये जो अपने आप को बाबा कहता घूमता है सूरजपाल, इसने अपनी सुरक्षा के क्या-क्या इंतजाम किए हुए थे। एक गुलाबी ड्रेस पहने हुए नारायणी सेना है, इसमें सिर्फ महिलाएँ, 50-50 की टुकड़ी। एक ब्लैक कमांडोज, ये गरुण योद्धा, काली ड्रेस पहने हुए गरुण योद्धा 20-20 की टुकड़ी, और ब्राउन ड्रेस पहने हुए ये हरिवाहक, ये भगवान के नाम का भी कैसे इस्तेमाल करते हैं, इन्हें शर्म नहीं आती। ये हरिवाहक 25-25 की टुकड़ी, और ये निकल लिए और ये कह रहे हैं कुछ असामाजिक तत्वों ने वहां पर भगदड़ करा दी, मेरा क्या लेना देना।
सारा लेना देना इन्हीं का है। और आपने देखा होगा जिस तरीके से सुनियोजित तरीके से इसने अपने प्राइवेट जो बाउंसर्स थे उनकी ड्यूटी लगाई। ये चूंकि 25 साल पहले एक पूर्व पुलिसकर्मी है तो इसको मालूम है plain cloth duty, D duty, outer ring, outer perimeter, perimeter security, इसको पूरा इसका ज्ञान है और उसी ज्ञान का इसने मूर्ति रूप देकर के अपनी सिक्योरिटी उसी प्रकार से अभेद्य की है जैसे प्रधानमंत्री की सुरक्षा के आयोजन होते हैं। और दुर्भाग्य इसी बात का है, इसने पूरे अपने जो पुलिस का ज्ञान था उसको ग्राउंड पे इसने इंप्लीमेंट किया। अब पुलिस की ये ज़िम्मेदारी थी कि आपके इंतजामात कुछ भी हो, लेकिन ज़िम्मेदारी हमारी है। अगर पुलिस वहाँ मौजूद होती, वॉच टावर होते और सीसीटीवी लगे होते, ये हादसा होता ही नहीं। और ढाई लाख आदमी इकट्ठा होने में आठ घंटे लगते हैं नेशनल हाईवे में, ये बताया जाता है। नेशनल हाईवे में ट्रैफिक जैम हुआ था, उसकी शिकायतें आई थी और उस शिकायतों के आधार पर ही अगर आप जाग जाते, आपका मतलब प्रशासन जाग जाता, ये दुर्घटना रुक सकती थी। लेकिन कोई जो जगह नहीं, ऐसा लग रहा था कि बाबा जो है एक में ही स्वयंभू एक प्रशासक है, एक एडमिनिस्ट्रेटर है और धर्मगुरु है, वो जो चाहे कर ले। परिणाम हम सबके सामने है।
अश्विनी शाही, ये बाबा में कौन से सुरखाब के पर लगे हुए हैं? पूछताछ क्यों नहीं की गई? पुलिस ने उठाया क्यों नहीं है अब तक इस बाबा को?
संदीप जी, मुझे जहां तक लगता है, मैं विक्रम सिंह जी के सेवा पर कहीं कोई उंगली नहीं है, ना मेरा ये है कि मैं उनको कहूं, लेकिन मैं ये इतना जरूर कहूंगा, विक्रम सिंह साहब ने टेक्निकल बातें कहा है और जो पुलिस कर्मचारी वहां पर वहां देख रहे हैं, चाहे एसएसपी हो, डीआईजी हो, एडीजी हो, आईजी हो, उनका इकबाल बुलंद है और वो टेक्निकल ज्ञान में कहीं कम नहीं है, अपनी सेवाएं अनवरत रूप से बेहतर तरीके से दे रहे हैं और हमसे और आपसे बेहतर उनको कानून का ज्ञान है। एफआईआर जब होती है तो वो ओपन होती है, विवेचना होती है, विवेचना में नाम बढ़ाए जाते हैं।
अच्छा,
जब उन शलभ माथुर साहब का बयान आया है, आवश्यकता होगी तो बाबा से पूछताछ होगी और वो करेंगे। Sandeep Chaudhary जी अश्विनी शाही के कहने पर जी।
मतलब सेवादारों की गैर जिम्मेदाराना रुख रवैये के चलते ये भगदड़ हुई और ये 21 लोगों 121 लोगों की मौत हो गई, हत्या हो गई, वो सेवादारों ने की। अरे बाबा तो पहुंचे हुए व्यक्ति हैं, महापुरुष हैं, उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं।
कौन बाबा? कौन बाबा? अखिलेश यादव जी जिसको कह रहे थे, ओ बाबा आपके वजह से सूर्योदय हुआ है, वो बाबा। मैं सूरजपाल कहता हूं, वो कोई बाबा नहीं है। और बाबा कह के सनातन का अपमान मत करिए।
अरे किसी का भी हो, वो मायावती के टाइम पर भी संरक्षण मिला, वही संरक्षण अखिलेश यादव के समय मिला और आज भी मिल रहा है।
तो मायावती जाने, मायावती जाने, मायावती जाने, अब कोई संरक्षण नहीं है किसी को।
बात यह है, इसमें मेरा बाबा तेरा बाबा मत कीजिए अश्विनी शाही।
संदीप जी, किसी को आपकी जानकारी दुरुस्त चाहिए, किसी को कोई संरक्षण नहीं सरकार दे रही है।
संरक्षण नहीं है, एफआईआर में नाम नहीं,
और सुनिए, संरक्षण कहां से मिल सकता है? मैनपुरी में आश्रम है पच्चीस बीघे का।
कोई एफआईआर में नाम नहीं, मधुकर का नाम, एक छोटे से सेवादार का नाम रख देंगे, बाबा की कोई जिम्मेदारी नहीं।
आपको ये, ये आपको होना चाहिए, जब कार्यक्रम होता है तो आयोजन कर जो होते हैं, स्पॉन्सर्ड जो होते हैं, जो आयोजक आयोजक होते हैं, वो परमिशन लेते हैं और पुलिस की रिपोर्ट लगती है, डीएम के यहाँ से, एसडीएम के यहाँ से परमिशन मिलता है उसका। वहां पर सब सारी चीजें थी, ये अफवाहें फैलाई जा रही हैं बढ़िया तरीके से कि पुल, हाँ, लेकिन
तो मैं तो पूरी व्यवस्था पर सवाल उठा रहा हूं। परमिशन दी गई तो इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर कहां पे था, कहां पर डॉक्टर थे सिकंदरा राव के, कहां पर पुलिस तैनाती थी, कहां पर सीसीटीवी लगे हुए थे, कहां पर वैकल्पिक रूट था, कहां पर वो एम्बुलेंसेस थी। एक बात का तो जवाब दे दीजिए। सात सवाल पूछे हैं मैंने आपसे अश्विनी शाही।
एकदम दे रहा हूं, तो जवाब आप ले लीजिए ना। आप तो इतने आक्रोशित हैं कि जवाब देने का आप थोड़ा सा थोड़ा धैर्य रखिए तो मैं जवाब देता हूं। जब सारी व्यवस्थाएं होती हैं उसी के हिसाब से वहां एम, एम्बुलेंस तैनात की जाती है, फायर ब्रिगेड की गाड़ी तैनात की जाती है और वहां पर सभी चीजें थी।
हाँ लीजिए, पूरा धैर्य है, बताइए, जवाब दीजिए।
पचास पुलिसकर्मी तैनात थे और पुलिसकर्मी जो है जब चौरासी हजार का या अस्सी हजार का मांगा गया था, उसमें मांगा गया, उतने ही दिए गए थे।
कितनी एम्बुलेंसेस थी, कितनी एम्बुलेंस थी?
जी, जी,
कितनी एंबुलेंस थी, कितने डॉक्टर थे सिकंदरा राव के अस्पताल में, या कोई भी डॉक्टर नहीं था दो घंटे तक?
जितने की परमिशन मांगी जाती है एक, अरे कैसे कहे दो घंटे तक का क्या मतलब होता है भाई आपका कहने का? कि किसी को वो था कि हादसा है, कि साजिश है, ये हो जाएगी साजिश, वहां इतने लोग मर जाएंगे।
हम्म।
और आपको धैर्य रखना चाहिए कि वहां पर जो है बहुत सारी व्यवस्थाएं पहुंची, चार घंटे, चार घंटे के अंदर
सबसे आसान तरीका साजिश हो गई, किसी ने साजिश कर दी। सिस्टम क्या कर रहा था? सत्तर पचहत्तर लोगों ने इसलिए अपनी सांसें तोड़ दी कि वहां पर कोई चिकित्सा, कोई उपचार उपलब्ध नहीं था।
चा,
आप मुझसे बेहतर जानते हैं अश्विनी शाही ये बात।
नहीं, एकदम मैं बेहतर जान रहा हूं, एकदम जान रहा हूं और सही जिम्मेदारी से जवाब दे रहा हूं। सर, अगर कांड कोई दुर्घटना हुई है तो जिम्मेदारी तो सरकार की होगी होगी, इसमें हम पीछे नहीं हट रहे हैं कि जिम्मेदारी हम नहीं ले रहे। लेकिन वहां पर जो चीजें आज भ्रम फैलाई जा रही हैं, बाबा का नाम रामगोपाल यादव जी क्या कह रहे हैं, हो गया, दुर्घटनाएं तो होती रहती हैं, क्यों कोई किसी सबके मुंह में दही जम गया था? राहुल गांधी जी आज मृतक टूरिज्म पर आए थे, वहां तमिलनाडु क्यों नहीं गए? सत्तर दलित मरे थे, वहां नहीं गए।
सब अभी सरकार किसकी है? मैं तो ये खुद कह रहा हूं कि संरक्षण मिला मायावती सरकार में भी इस तथाकथित बाबा को, अखिलेश यादव ने भी इसको पलक पावड़े बिछाए रखे, लेकिन आज सरकार किसकी है?
सरकार हमारी है, लेकिन इस सरकार में किसी को कोई संरक्षण नहीं है। संदीप जी, इस
आपके स्वास्थ्य मंत्री वो बीएल संतोष को रिपोर्ट देने में ज्यादा मशगूल दिखाई देते हैं, बजाय इसके कि हाथरस जाएं, ग्राउंड जीरो पर जाएं।
माननीय मुख्य माननीय मुख्यमंत्री जी ने, संदीप जी, संदीप जी, माननीय मुख्यमंत्री जी आपको नहीं दिखाई दिए, दो दो मंत्रियों का समूह नहीं दिखाई दिया, डीजीपी साहब गए, सीएस साहब गए, इन लोगों को नहीं दिखाई दिया।
दिल्ली क्या कर रहे थे वो? हाथरस क्यों नहीं गए पहले? उन्होंने नाम लिया, इस बाबा का नाम लिया, बाबा का नाम लेने से कन्नी काटते दिखे योगी आदित्यनाथ भी।
आप नहीं देख रहे हैं? सरकार जिम्मेदार है और सरकार जिम्मेदारी से काम कर रही है।
योगी आदित्यनाथ भी कन्नी काटते देखे, नाम लिया क्या बाबा का?
सरकार के जिम्मेदारी में कहीं नाम में क्या रखा है उस सूरजपाल जैसे बा, बाबा कह के सनातन का अपमान मत करिए भाई, आप आप सनातन का अपमान मत करिए बाबा कह के।
जरूरत पड़ने पर पूछताछ की जाएगी।
वो सूरजपाल का नाम क्यों लेंगे?
क्या मतलब ये सनातन का अपमान? मैं सीधे बाबा का नाम ले रहा हूं, इसमें सनातन को विषयांतर मत होइए, विषयांतर मत होइए।
वो नाम लेना, आप लोगों को नाम लेना है। अरे हम उस पर हम हम कार्य नहीं नहीं बाबा कह के सनातन का अपमान मत करिए।
ये पुराना हो गया हथकंडा, सनातन से जोड़ दिया। ऐसे बाबा सनातन के प्रतीक नहीं है, ये बाबा सनातन का प्रतीक नहीं हो सकता।
नहीं है, मैं वही कह रहा हूं, वो सूरजपाल सनातन का प्रतीक नहीं है।
मैं बिल्कुल जिम्मेदारी से कह रहा हूं, आप सनातन के प्रतीक मानते हैं इस बाबा को, यह बाबा सनातन का प्रतीक नहीं है, यह हिंदू धर्म का बाबा नहीं है, यह सनातन का प्रतीक नहीं हो सकता, यह बाबा सनातन का प्रतीक नहीं हो सकता।
उसका आप बाबा कह के बाबा कह के अपमान मत करिए सनातन का, वो अपमान कर रहे हैं आप सनातन का, गलत मत करिए। तो वो बाबा नहीं है, मैं कह रहा हूं बाबा नहीं है, वो सूरजपाल है। नाम लेने हम कार्रवाई कर रहे हैं, न्यायिक समिति का गठन हुआ है, एसआईटी की रिपोर्ट आ गई है।
कहां दीक्षा ली, कहां तपस्या की, ऐसे बाबा नहीं है सनातन धर्म के।
देखिए संदीप जी, 2008 में एक भगदड़ मची थी, आज तक रिपोर्ट नहीं आई है और हमारी रिपोर्ट आ रही है।
हम्म।
राजस्थान में अशोक गहलोत में 216 लोग मरे थे, 216 लोग मरे थे।
हर चीज अतीत में जाएंगे, वर्तमान में नहीं। यहां पर जिम्मेदारी तय होगी कि नहीं? अब है क्या यहां पर जिम्मेदारी तय होती दिख रही है या पूरी व्यवस्था?
अपना सरकार काम कर रही है।
यह किसी में दम नहीं था, पूरी व्यवस्था के चलते 121 लोगों की जान गई है। मैं बिना लार लपेट ये सवाल पूछ रहा हूं।
सं, sandeep Chaudhary जी, पहले तो आपको साधुवाद है कि आज ABP NEWS ने जिन संदर्भों पर बात की है, आज तक टेलीविजन चैनल पर इन विषयों पर बात नहीं हुई। बिल्कुल ये आपराधिक लापरवाही से संस्थागत हत्या है जो हमारे हिंदू धर्म के धर्मावलंबी श्रद्धालुओं की हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी एक दस्तावेज भेजते हैं आदित्यनाथ जी को, और वो ये कहते हैं कि ये जो दस्तावेज है managing crowd at events and venues of mass gathering, जहां पर बहुत बड़ी संख्या में लोग होंगे, वो चाहे धार्मिक हो, चाहे राजनीतिक हो, चाहे सामाजिक कार्यक्रम हो, उसका प्रबंधन कैसे करना है। उसके बाद एक ट्रेनिंग प्रोग्राम सारे राज्यों के प्रतिनिधियों के साथ गृह मंत्रालय कराता है, वो national institute of disaster management का ट्रेनिंग प्रोग्राम है। हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी अपनी बड़ी लंबी चौड़ी तस्वीर छपवाकर ये गाइडलाइन सारे जिलों के लिए, सारी लोकल अथॉरिटीज के लिए भेजते हैं। वो क्या गाइडलाइन है? सबसे पहली प्राथमिकता है रैपिड वेन्यू असेसमेंट। वहां के जिलाधिकारी को, वहां के सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस को, वहां के डिविजनल कमिश्नर को, अगर लार्ज गैदरिंग है, 10, 20, 25 हजार की भी गैदरिंग है, तो सबसे पहले आपको रैपिड वेन्यू असेसमेंट करना है। उसके बाद रिस्क एनालिसिस, दोनों रिपोर्ट, ये दस्तावेज तैयार करने हैं। बाकायदा एक फॉर्म का फॉर्मेट दिया प्रधानमंत्री जी ने आदित्यनाथ जी को, और आदित्यनाथ जी ने दोनों ही लोगों ने अपने दायित्वों की इतिश्री कर ली, इसको कचरे के डब्बे में डाल दिया। उस फॉर्म में यह असेसमेंट करना होता है प्रशासनिक अधिकारियों को कि अगर अनुमति दे दी है तो आपको मौके का निरीक्षण करना है, वो आयोजन किस नेचर का है, वहां पर आदमी कितने आने की संभावना है, पुरुष कितने हैं, बच्चे कितने हैं।
ये सब सरकारों का, हर राजनीतिक दल का शगल है क्या?
और
क्या इस बात को आप नजरअंदाज कर सकते हैं अभय दुबे कि ये सारे राजनीतिक शय संरक्षण मिलता है इन बाबाओं को? नरसिम्हा राव के टाइम पे वो चंद्रस्वामी नाम का एक बाबा था, वो याद दिलाने की जरूरत है क्या?
ये बा
हर पार्टी में, हर सरकार में बाबाओं को कहीं ना कहीं संरक्षण मिलता है और वही काम अब हो रहा है।
ये बाबा ने तो बाबा ने हस्ताक्षर करके अनुमति दे दी क्या? अनुमति अगर कलेक्टर ने दी, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ने दी, तो निलंबन क्यों नहीं किया उनका? इतनी गंभीर लापरवाही, क्या बात करते हैं आप? ट्रैफिक मैनेजमेंट प्लान बनाना होता है, इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज वहां एस्टेब्लिश करनी होती है, इमरजेंसी रिस्पांस सेंटर वहां एस्टेब्लिश करना होता है। एक दस्तावेज बता दे, मैं चुनौती देता हूं ये प्रशासनिक अधिकारी उस फॉर्मेट में जिसमें दिशा निर्देश न सिर्फ दिए, ट्रेनिंग प्रोग्राम आयोजित किया जाता है और यह अनिवार्यता है।
आप मुझे बताइए, क्या एक भी मापदंड, जिस आप हॉस्पिटल की बात कर रहे हैं उस हॉस्पिटल में एक सारे हजारों प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि डॉक्टर तक एक डॉक्टर सिर्फ मौजूद था। एटा लेकर क्यों भागे लोग? सैकड़ों की संख्या में मौत रोकी जा सकती थी। वहां यह तय करना होता है मौका के मुआवना करके, ये तक दिया है।
अभी भी आप मेरे मूल सवाल का जवाब नहीं दे रहे।
एक मिनट
राजनीतिक मजबूरी होती है क्या? अब है, अब है।
sandeep chaudhary जी,
हाँ, बात पूरी कीजिए पहले।
ये ये
हाँ,
नहीं नहीं नहीं, मैं ये बता रहा हूं आपको कि वहां पर आपको ये तक दिया गया है इसमें दिशा निर्देशों में कि कितने स्टैम्पीड, कितने धार्मिक आयोजनों में घटनाएं हुई है, ये तक उल्लेखित कर दिया उसमें कि साधु संतों महंतों बाबाओं के।
वो मैंने सुन लिया, वो आपने तफसील से जानकारी दे दी। मेरा सवाल यह है, राजनीतिक मजबूरी होती है क्या? सुनिए ना, राजनीतिक मजबूरी होती है क्या? नाम लेकर मैं बोल रहा हूं, गुरमीत राम रहीम, भ्रष्ट, बलात्कारी भी, हत्यारा भी, और 2001-2 से ये मामले सामने आ रहे थे।
देखिए sandeep chaudhary जी, नहीं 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 नहीं, आपकी
आपकी सरकार, आपके मुख्यमंत्री, नाम लेकर बोल रहा हूं, उस वक्त कैप्टन अमरिंदर सिंह मुख्यमंत्री जब हुआ करते थे, जा रहे हैं डेरे पर, डेरा सच्चा सौदा पर, क्योंकि वोट की दरकार थी। हर राजनीतिक दल ये करता आ रहा है।
अच्छा मुझे ये बताइए, मुझे ये बताएं
इस सवाल को क्यों आप किनारा क्यों कर रहे हैं इस सवाल से?
तो फिर एक काम करिए, एक काम करिए, फिर फिर आदित्यनाथ जी को कह दीजिए कि एक नोटिफिकेशन जारी कर दे कि 10-15 हजार लोगों का आयोजन हम करने में सक्षम नहीं और उत्तर प्रदेश में आयोजन नहीं होंगे। क्या बात करते हैं? अपराध अलग है, अपराध के लिए सजा है, आईपीसी में प्रावधान है, हमारे भारत के संविधान में प्रावधान है, कोई अपराधी वृत्ति का है तो। यह प्रशासनिक गंभीर आपराधिक लापरवाही है 100%। किसी एक व्यक्ति सक्षम नहीं होता संत महंत की वो पचास हजार लाख लोगों के, 2 लाख लोगों के क्राउड को मैनेज कर ले।
तो आप लापरवाही की बात कर रहे हैं, यहां पर अश्विनी शाही कह रहे थे कि नहीं इंतजाम थे। मैं आपको वहां के स्थानीय लोगों ने क्या देखा, चश्मदीद क्या कह रहे हैं, कितने डॉक्टर थे, कितनी इमरजेंसी टीम्स थी वहां पर, पहले वो बयान सुन लीजिए। अरुण राजभर ध्यान से सुनिएगा, अगला सवाल आप ही से होने वाला है।
दो घंटा हो गए, जो जिंदा है वो भी मतलब मार दिए जाएंगे।
मार रहे हैं ये तो।
एक भी व्यवस्था नहीं है इनके पास। पुलिस प्रशासन की जिम्मेवारी के हिसाब से ये इतना कांड हुआ है।
200 के लमसम चले गए और ये अभी तक कोई लाइट नहीं, कोई कुछ नहीं।
ऐसे नहीं क्या ये एसडीएम एम्बुलेंस दोबारा भेजी जाए
एक डॉक्टर, ओनली एक डॉक्टर थे, बाकी के कोई नहीं।
हॉस्पिटल में ऑक्सीजन नहीं है। घंटे में बताइए। हमने कैच कैच के लाया, इनमें सांस चल रही है।
आधी जान है वो यहीं खत्म हो रही है।
सर ना दरोगा ना मंत्री एसपी कोई नहीं है यहाँ पर। डॉक्टर नहीं है, नहीं कोई ऑक्सीजन है, कोई ड्रिप लगा रहा है, कोई अगर सीरियस होगा उस पर ड्रिप लगा दे तब भी बचेगा।
ना डॉक्टर, ना पुलिस, ना प्रशासन। अरुण राजभर, ये स्थानीय लोग ये झूठ बोल रहे हैं, ये राजनीतिक बोली बोल रहे हैं, या ये हकीकत बयां कर रहे हैं जिस पर लगातार पर्दादारी की कोशिश की जा रही है पिछले साढ़े सतहत्तर घंटे से?
देखिए संदीप जी, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी इस घटना को बहुत ही दुखद घटना मानती है और इस तरह की घटनाएँ नहीं होनी चाहिए। हम जो मृतक परिवार हैं उनको श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं, जो लोग घायल हुए हैं उनको हम स्वस्थ होने की कामना करते हैं। हमने देखा है घटना ये जिस तरीके से हुई है, ये एक दो दिन ऐसे घटनाएँ एक पहली घटनाएँ नहीं है, पूरे देश भर में बहुत सारी ऐसी घटनाएँ हुई हैं। हमारी आंखें तब खुलती हैं जब लोगों की मौतें हो जाती है और हम आकर टीवी चैनलों पर चिल्लाने लगते हैं। इससे पहले लाखों के आयोजन उत्तर प्रदेश में हुए हैं, सत्संग हुए हैं, समागम हुए हैं, तमाम कुंभ के मेले हुए हैं, लेकिन जो व्यवस्थाएं शासन प्रशासन के स्तर पर होनी चाहिए, जिला प्रशासन की होनी चाहिए, अगर उसमें कहीं चूक होती तो इस तरह घटनाएं आ जाती हैं। मानते हैं इस तरह घटनाएं हुई हैं। समाज जब अशिक्षित रहेगा, अनपढ़ रहेगा तो अंधविश्वास की तरफ बढ़ेगा।
चूक किसने की है? चूक किसने की है?
और सम...
जिम्मेदारी किसकी है?
नहीं नहीं आप संदीप नहीं नहीं जिम्मेदारी आपकी भी है।
अरुण, अरुण जिम्मेदारी किसकी है? जिम्मेदारी किसकी है?
देखिए संदीप जी, जिम्मेदारी आपकी भी है, जिम्मेदारी शासन प्रशासन की है, जिम्मेदारी नेताओं की है, जिम्मेदारी जनता की भी है। सारी जिम्मेदारी सिर्फ एक लोगों की नहीं है। अगर आप अंधविश्वास की तरफ जा रहे हैं तो वहां के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि इस अंधविश्वास में कोई अनहोनी होगी तो उसकी जिम्मेदारी हमारी होगी। शासन प्रशासन की जिम्मेदारी जितनी होती है उतनी जनता की भी जिम्मेदारी, उतनी आपकी जिम्मेदारी।
अनुमति देने की जिम्मेदारी किसकी थी? अगर सत्संग किया जा रहा है, अनुमति तो लेना अनिवार्य है।
मैंने यही उत्तर प्रदेश से देश में देखा है। नहीं नहीं संदीप जी,
अनुमति किसने दी? अनुमति दी गई तो वहां पर व्यवस्था भी करनी थी, यह जिम्मेदारी किसकी है?
अनुमति लेने वाला क्या लिख के दे रहा है यह भी तो देखना पड़ेगा। अनुमति लेने वाला कोई नेता नहीं जाता है अनुमति लेने।
कोई देखेगा नहीं, गांधी जी के तीन बंदर हो जाएगा प्रशासन, व्यवस्था गांधी जी के तीन बंदर हो जाएगी, आंख नाक कान बंद कर लेगी, देखेंगे नहीं जाकर।
अगर कोई राष्ट्रीय अध्यक्ष जा रहा है किसी कार्यक्रम में, नहीं नहीं कोई अतिथि नहीं संदीप जी, कोई अतिथि अगर किसी कार्यक्रम में जाता है तो सबसे पहले आयोजनकर्ता उससे अनुमति लेते हैं। कोई भी राजनीतिक दल के कार्यक्रम हो, चाहे किसी भी धर्म का कार्यक्रम हो, किसी भी समागम का कार्यक्रम हो, तो अनुमति लेने वालों पर सबसे पहले कार्रवाइयां शुरू होती हैं, क्योंकि उन्होंने जो मानक दिया है, मानक किस शर्तों पर दिया है।
हाँ, फर्रुखाबाद में भी किया था, ली थी पचपन लोगों की अनुमति और लाख लोग वहां पर सत्संग में पहुंच गए थे। पहले से ऐसे कृत्य को अंजाम दे चुका था ये कहने को बाबा।
आप अब बाबा के पास क्या था? समाजवादी पार्टी के नेता श्री अखिलेश यादव जी का ट्वीट देखा, उनके बयान देखा, ब्रह्मांड में ऐसा कोई बाबा नहीं। अब जिसको ब्रह्मांड में पानी बरसात रोकने का अगर प्रमाण पत्र दे दिया जाए तो अंधभक्त लोग तो उनके यहां जाएंगे ही कि अरे ये तो हमारी बीमारी दूर कर देंगे, हम लोग उनका दर्शन कर लेंगे, पैर पखार लेंगे तो हमारी बीमारी दूर हो जाएगी।
हाँ,
ये दलित पिछड़ों को अंधविश्वास की तरफ ले जाने वाले नेताओं को इससे सावधान होना पड़ेगा देश की जनता को, क्योंकि शिक्षा समाज को आगे बढ़ाता है, अंधविश्वास नहीं बढ़ाता है।
अच्छा, अखिलेश यादव जिसे बाबा मानते हैं, अब बीजेपी सरकार भी, एनडीए की सरकार भी उसे बाबा मानने लगी।
अंधविश्वास नहीं बढ़ाता है, ज़िम्मेदारी किसकी है?
नहीं, देखिए संदीप जी, जो लोग जो लोग इस घटना में दोषी पाए जाएँगे, संदीप जी, नहीं नहीं, बाबा तो बहुत है, बाबा तो इस देश में बहुत है, लेकिन बहुत सारे ऐसे बाबा हैं जो सिपाही से सिपाही से रिटायरमेंट लेकर के सीधे बाबा बन जाते हैं, लाखों समर्थक उसके हो जाते हैं।
अखिलेश यादव उसे ब्रह्मांड का सबसे बड़ा बाबा माने तो आप भी मानने लगे, एफआईआर में नाम तक नहीं आया।
वो कौन सा जादू देते हैं? ये अंधविश्वास का जादू देते हैं कि पानी पी लो बीमारी दूर हो जाएगी, थोड़ा सा भभूत लगा लो तुम्हारा भाग जाएगा।
कौन सा जादू? यही तो सवाल है। राजकुमार भाटी, ब्रह्मांड का सबसे बड़ा बाबा, अब आप कह रहे हैं कि योगी सरकार की ज़िम्मेदारी है इस बाबा को बाबा बनाने में अपनी भूमिका के बारे में भी तो कुछ बोलेंगे ना राजकुमार भाटी।
ऐसा नहीं है, नहीं, इसी
संदीप जी, आप अच्छी तरह जानते हैं, आप बहुत जिम्मेदार पत्रकार हैं कि राजनीतिक लोग आयोजनों में जब बुलाए जाते हैं तो जाते रहते हैं। धार्मिक आयोजन में भी, सामाजिक आयोजन में भी, सत्संग में भी, खेलकूद में भी, और राजनीतिक लोगों की ज़िम्मेदारी भी बनती है और उनकी उनका उनकी ज़रूरत भी होती है कि कहीं आयोजन है और बुलाया जा रहा हो तो वो जाएं। किसी आयोजन में शामिल होने से या किसी के साथ खड़े होने जाने से भविष्य में आगे आने वाले समय में कोई हादसा होता है तो क्या उसके लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? मैं सरकारी पक्ष से दो प्रवक्ता बोले हैं, हमारे भाई अरुण राजभर जी।
मतलब अंधभक्ति के नाम पर राजनीतिक रोटियां आप भी सेकते हैं, ये बात आप मान रहे हैं राजकुमार भाटी।
देखिए, मैं बहुत बहुत ही ईमानदारी से, मैं बिल्कुल वो नहीं करूंगा कि मैं इनके ऊपर आरोप लगाऊं या इन्हें जिम्मेदार ठहराऊं या खुद भागूं जिम्मेदारी से। मैं बहुत जिम्मेदारी से, आपने बहुत कायदे से शुरू में बहुत 10-11 मिनट आपने बहुत विस्तार से कोई बिंदु छोड़ा नहीं और मैं उन्हें दोहरा के समय ख़राब नहीं करना चाहता। आपने बहुत कायदे से बात उठाई है। पहला सवाल तो, पहली समस्या तो यही है कि इस तरह के फर्जी ढोंगी बाबा रातों रात कैसे खड़े हो जाते हैं। ये हमारी अशिक्षा, हमारा अंधविश्वास, पाखंडी लोग कैसे समाज में पूजने लगते हैं, ये भी एक चिंता का विषय है। ये कैसे दूर हो, इस पर हम सबको
और हमारी राजनीतिक जमात इन्हें शह देती है।
सब सब लोग जिम्मेदार हैं, सब लोग जिम्मेदार हैं। जो बड़े बड़े बाबा जिनके आपने नाम लिए पीछे रिपोर्ट में और जो जेल में पड़े हैं आजकल रेप और हत्या जैसे आरोपों में, इन जिनमें से एक आध को तो सजा भी हो चुकी है, उनके साथ हमारे वर्तमान प्रधानमंत्री जी, पहले नेता आडवाणी जी, योगी आदित्यनाथ जी और बड़े बड़े नेताओं के वीडियो हैं, फोटो हैं, उनके आश्रमों में जा जा के उनकी कितनी प्रशंसा करके आए हैं, उन्हें सर्टिफिकेट देना दे के आए हैं। मैं बिल्कुल इस जिम्मेदारी से बचना नहीं चाहता कि राजनीतिक लोग जिम्मेदार नहीं हैं। राजनीतिक लोगों को समाज को सही दिशा देनी चाहिए और ये बताना चाहिए कि ऐसे पाखंडों में न फंसें। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि जो हादसा हुआ, जो घटना हुई, उसमें प्रशासन और सरकार का एकदम फेल्योर था।
नदारद थी सरकार नाम की चीज, कहीं दिखाई नहीं दी। अगर सरकार चौकस होती, सरकार जिम्मेदार होती, प्रशासन ने अपनी जिम्मेदारी निभाई होती तो बहुत मौतें रोकी जा सकती थी, बहुत लोगों की जिंदगी बचाई जा सकती थी।
हम्म। तो बिल्कुल इसी सवाल पर, इसी तह में मैं घुस रहा हूं। सरकार ही गायब थी, व्यवस्था ही गायब थी। अभय दुबे जाने माने राजनीतिक विश्लेषक भी हैं मेरे साथ। अभय, अरे किसमें इतना दम था? 121 लोगों की हत्या, उसके पीछे सिस्टम था। अगर मैं ये कहता हूं गलत कह रहा हूं क्या? हम सब जिम्मेदार हैं।
नहीं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, आप बिल्कुल संदीप जी ठीक कह रहे हैं इसमें, लेकिन मेरा एक टेक थोड़ा सा अलग है। सब, सब लोगों की बातों से सहमत होते हुए मैं कह रहा हूं, वो टेक ये है कि ये मसला स्टेट विद इन स्टेट का है। शुरू से ही जो भारत का राज्य है, जो इंडियन स्टेट है, उसने लगातार कुछ खास तरह के तत्वों को अपनी मिलिशिया बनाना है, अपनी पुलिस बनाना है, अपनी सिक्योरिटी एजेंसी बिना लाइसेंस लिए चलाने और अपने दायरे में कानून और व्यवस्था की जिम्मेदार पुलिस के प्रवेश को वर्जित करने का अधिकार प्राप्त कर रखा है। सभी डेरा राम रहीम के आश्रम में भी यही स्थिति थी, ये जो नए भोले बाबा हैं इनके, इनके आश्रम में भी यही स्थिति थी। तो हरियाणा में बाबा वाला कांड हुआ था, कई दिन तक होता रहा, हम सब लोग जानते हैं, उसमें भी यही स्थिति थी। इन सबके पास अपनी मिलिशिया होती है, अपनी फौज होती है, अपनी पुलिस होती है। आपने खुद ही विस्तार से बताया कितनी टुकड़ियां वगैरह वगैरह क्या थी, और इनको भारतीय राज्य इजाजत देता है। ये इजाजत स्पष्ट रूप से कागज पे नहीं दी जाती है, लेकिन अनौपचारिक रूप से उनको ये इजाजत होती है कि वो राज्य के भीतर अपना राज्य बना लें, स्टेट के भीतर अपनी स्टेट बना लें। और जब तक कोई बड़ी दुर्घटना नहीं होती या कोई भीषण और भयानक अपराध का पर्दाफाश नहीं होता, तब तक हम इस राज्य के भीतर राज्य परिघटना की भी चर्चा नहीं करते।
हम्म।
फिर हम लोग अव्यवस्था, बंदोबस्त की कमी, ये इसकी जिम्मेदारी करते हैं।
क्या हम सबक लेंगे या पर्दादारी हो रही है, अतीत में गिनवाया जा रहा है कौन किसे क्या कहता घूमता था, कोई जिम्मेदारी तय होगी अब? है
तो फीसदी देखिए, हर पार्टी, हर पार्टी, हर पार्टी, हर नेता इसमें जिम्मेदार है। सब लोगों को वोट दिखाई पड़ते हैं। एक बाबा बैठा हुआ है, उसके सामने लाखों लोग बैठे हुए हैं, उसके दीवाने हैं, सब लोगों को अपने वोट दिखाई पड़ते हैं। राम रहीम को जितनी पैरोल मिलती है वो ऐतिहासिक है। अगर उसकी पैरोल को सजा से ज्यादा तो वो पेरोल और फरलो के ऊपर छूटता है, ये स्थिति है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि जब तक इसके ऊपर सारी पार्टियां एकमत नहीं होंगी, इस प्रकार के बाबावाद को समाप्त करना है। देखिए, इसकी दो कैटेगरी है बाबाओं की। एक संपन्न लोगों के बाबा हैं, वहां पे कोई दुर्घटना उर्घटना नहीं होती, वहां अपराध वगैरह भी नहीं होता, वो संपन्न लोगों का बाबा प्रवचन वगैरह चलता रहता है। हम सब लोग उन बाबाओं को भी जानते हैं, उनके बहुत ही विशाल काय बड़े मंदिर है, उनका नाम लेना वगैरह भी ठीक नहीं है।
हम्म।
लेकिन जो कमजोर जातियों के बाबा हैं, जो डेरे हैं सारे के सारे, वो कमजोर जातियों के हैं। ये वाले बाबा जो इस, जिस बाबा की यहाँ चर्चा हो रही है, वो भी कमजोर जातियों का बाबा है।
हम्म।
अच्छा, उनकी बहुत भीड़ होती है, उनके वोट सबको चाहिए, ये इस पूरी प्रक्रिया में होता क्या है कि जो राज्य के भीतर राज्य की संस्था पनप रही है।
वोट चाहिए, वोट का खेल है, चुनावी फसल खड़ी की जा रही है, अंधभक्ति का प्रचार प्रसार भी हो रहा है, असली और नकली बाबा का भी खेल इसमें शामिल है। फिर से मैं कहना चाहूंगा, सनातन धर्म में, हिंदू धर्म में बहुतेरे ऐसे बाबा हैं जो पूज्य हैं, आस्था के प्रतीक हैं, जिंदगी जीने का, निर्वाण प्राप्ति का राह, दिशा हमें बताते हैं, लेकिन फर्जीवाड़ा करने वालों की भी तादाद कम नहीं है। तो उसमें आपकी, मेरी भी जिम्मेदारी है, लेकिन बड़ी जिम्मेदारी व्यवस्था की, नकेल कसने की, वो कानून का जो डंडा है, जो वो इकबाल है, उसका इस्तेमाल करने का क्या वक्त आ गया है। हाथरस में जो हुआ, क्या वो नजीर साबित नहीं होना चाहिए कि आगे इस तरह के काम ना हो और ये स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर सिर्फ फाइलों में, किताबों में दबकर बंद रहकर ना रह जाएं।